Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Oakville में फायरिंग, दो अफराद हलाक, पुलिस की जानिब से तहकीकात की जा रही है। कनाडा में कोरोना वायरस के खिलाफ लोगों की कोशिशों को खराज तहसीन पेश करने के दौरान फौजी तैयारा गिरकर तबाह, एक शख्स हलाक और एक जख्मी हो गया। कनाडा में कोरोना वायरस से पाँच हज़ार सात सौ बयासी अफराद हलाक, मुतासरीन की तादाद सतहत्तर हज़ार से तजावुज़ कर गई। मॉन्ट्रियल में कोरोना वायरस बेकाबू, शहरी इंतजामिया का बड़ा फैसला, हंगामी हालात का निफाज 21 मई तक जारी रहेगा। अनकरीब अमरीकियों को इराक और शाम से बेदखल कर दिया जाएगा। ईरान के सुप्रीम लीडर का कहना है कि लोगों के दिलों में अमेरिका के लिए नफरत पैदा हो गई है। अफगान खुफिया एजेंसी के दफ्तर पर तालिबान के हमले में सात एहलकार हलाक और चालीस जख्मी हो गए। नए वायरस कोविड 19 की आलमगीर वबा 217 ममालिक को लपेट में ले चुकी है। वबा में हलाक होने वालों की तादाद तीन लाख सत्रह हज़ार से तजावुज़ कर गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा और नायब सदर जो बाइडन को जेल भेजने का मुतालबा कर दिया। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। हॉल्टन रीजनल पुलिस की जानिब से कहा गया है कि ओकविल में हफ्ते की रात दो गिरोह के दरमियान होने वाली फायरिंग के नतीजे में दो अफराद हलाक और दो जख्मी हो गए। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
हॉल्टन रीजनल पुलिस की जानिब से कहा गया कि ओकविल में हफ्ते की रात दो गुरों के दरमियान होने वाली फायरिंग के नतीजे में दो अफराद हलाक और दो जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हलाक होने वाले अफराद की शनाख्त तैंतीस साल हफीद रहमतुल्लाह और चौंतीस साल करीम के नाम से हुई है। हॉल्टन रीजनल पुलिस ने कहा है कि फायरिंग से जख्मी होने वाले दो दीगर अफराद की शनाख्त नहीं हो सकी। पुलिस की जानिब से कहा गया है कि दोहरे कत्ल की वजह मालूम नहीं हो सकी है, जबकि ना ही कोई गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। पुलिस के मुताबिक वाकया एक कमर्शियल इलाके में पेश आया। लोगों का कहना है कि कुछ लोगों को टारगेट करके मारा गया। पुलिस के मुताबिक अभी तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं आई है, ताहम पुलिस ऐनी शाहिदीन के बयानात कलम बंद कर रही है।
कनाडा में कोरोना वायरस के खिलाफ लोगों की कोशिशों को खराज तहसीन पेश करने के दौरान फौजी तैयारा गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में एक शख्स जाँ बहक और दूसरा जख्मी हो गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा में कोरोना वायरस के खिलाफ लोगों की कोशिशों को खराज तहसीन पेश करने के दौरान फौजी तैयारा गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में एक शख्स जाँ बहक और दूसरा जख्मी हो गया। मुकामी मीडिया के मुताबिक ये हादसा उस वक्त हुआ जब एलीट Canadian एयरफोर्स की स्नोबर्ड्स टीम ने कोरोना वायरस के खिलाफ लोगों की कोशिशों को खराज तहसीन पेश करने के लिए कैम्पलूस एयरपोर्ट से उड़ान भरी थी, लेकिन थोड़ी ही देर बाद मगरबी सूबा ब्रिटिश कोलंबिया के एक घर के बाहर गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजे में एलीट एयरफोर्स टीम का एक रुकन कैप्टन जैन केसी हलाक और दूसरे रुकन कैप्टन मैक डोगल जख्मी हो गया। रॉयल Canadian एयरफोर्स ने गुज़िश्ता रोज अपने एक ट्वीट में हादसे पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि वो कैप्टन जैन कैसी की फैमिली और दोस्तों के साथ इस दुख में बराबर के शरीक है और मैक डोगल की जल्द सेहतियाबी के लिए दुआगो हैं।
कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद सत्तर हज़ार से तजावुज़ कर गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद पाँच हज़ार सात सौ बयासी तक जा पहुँची है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद सतहत्तर हजार से तजावुज़ कर गई। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद पाँच हजार सात सौ बयासी तक जा पहुंची है। क्यूबिक सूबा कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासर हुआ है, जहां इस वक्त तक बयालीस हजार नौ सौ बीस अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद तीन हजार पाँच सौ बासठ तक जा चुकी है। ओंटारियो में कोरोना वायरस से बाईस हजार छह सौ तिरपन अफराद मुतासर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद एक हजार आठ सौ इक्यासी है। तीसरे नंबर पर अल्बर्टा है, जहां छह हजार छह सौ चवालीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि एक सौ सत्ताईस अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। फहरिस्त में चौथे नंबर पर ब्रिटिश कोलंबिया है, जहां अब तक दो हजार चार सौ अट्ठाईस अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ इकतालीस है।
मॉन्ट्रियल में शहरी इंतजामिया की जानिब से हंगामी सूरत हाल में मजीद पाँच रोज़ की तौसी की गई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
मॉन्ट्रियल में स्टेट ऑफ इमरजेंसी में 21 मई तक तौसी कर दी गई है। शहरी इंतजामिया की जानिब से हंगामी सूरत हाल में मजीद पाँच रोज की तौसी की गई है। शहर में 27 मार्च को क्यूबिक हुकूमत की दरख्वास्त पर स्टेट ऑफ इमरजेंसी का ऐलान किया गया था। ये फैसला मॉन्ट्रियल को खुसूसी इकदाम उठाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इख्तियारात देने के लिए किया गया था, जिसका मकसद कोरोना वायरस से मुतालिक मुख्तलिफ उमूर से निपटना है। मॉन्ट्रियल कोरोना वायरस का मरकज बना हुआ है, जहां कोरोना के केसेस की तादाद बाईस हजार के करीब जा पहुंची है, जो कि सूबे के कोरोना केसेस की निस्फ तादाद है।
ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने सदर ट्रंप की पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि अनकरीब अमरीकियों को इराक और शाम से बेदखल कर दिया जाएगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने सदर ट्रंप की पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा है कि अनकरीब अमरीकियों को इराक और शाम से बेदखल कर दिया जाएगा। आलमी खबरसां इदारे के मुताबिक ईरान के रूहानी पेशवा आयतुल्लाह खामनाई ने कहा है कि अफगानिस्तान, इराक और शाम में अमरीकी कार्रवाइयों और दहशतगर्दों की मुआवनत से लोगों के दिलों में अमरीका के लिए नफरत पैदा हो गई है और अब इराक और शाम में अमरीका के लिए कोई जगह नहीं है। आयतुल्लाह खामनाई का मजीद कहना था कि अमरीका गैर कानूनी तौर पर उन दो अरब ममालिक में डेरे जमाए हुए हैं, ताहम अब अमरीकी कार्रवाइयों के बायस दुनिया भर में उसके खिलाफ पैदा होने वाली नफरत की वजह से अनकरीब अमरीकियों को इराक और शाम से बेदखल कर दिया जाएगा। ईरान के रूहानी पेशवा ने अमरीकी सदर को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि सदर ट्रंप अपने गैर मंतकी, गैर संजीदा और अहमकाना गुफ्तगू के बायस अपना वकार खो बैठे हैं और अपने जारहाना अजाइम को बढ़ावा देते हुए अफगानिस्तान, इराक और शाम में अस्करी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं।
अफगानिस्तान में खुफिया एजेंसी एनडीएस के दफ्तर पर बारूद से भरी कार को ज़ोरदार धमाके से उड़ा दिया गया, जिसके नतीजे में सात अफगान इंटेलिजेंस एहलकार हलाक और चालीस जख्मी हो गए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अफगानिस्तान में खुफिया एजेंसी एनडीएस के दफ्तर पर बारूद से भरी कार को जोरदार धमाके से उड़ा दिया गया, जिसके नतीजे में सात अफगान इंटेलिजेंस अहलकार हलाक और चालीस जख्मी हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अफगानिस्तान के सूबे गजनी में वाक़ मुल्क की खुफिया agency national directorate of security के दफ्तर पर जोरदार धमाका हुआ, जिसके बाद अफरा तफरी मच गई। धमाका एक कार में हुआ, जिसमें बारूदी मवाद छुपाया गया था। धमाके में सात इंटेलिजेंस अहलकार हलाक और चालीस जख्मी हो गए। गजनी के गवर्नर के तर्जुमान ने कार बम धमाके में हलाकतों की तस्दीक करते हुए बताया कि जख्मियों में से दस की हालत नाजुक होने के बायस हलाकतों में इजाफे का खदशा है। धमाके के बाद इंटेलिजेंस इदारे के दफ्तर का फौजी अहलकारों ने घेराव कर लिया और हमला आवरों की तलाश में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया गया। तालिबान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने समाजी राब्ते की वेबसाइट Twitter पर हमले की जिम्मेदारी कबूल करते हुए गुज़िश्ता रोज़ ही कायम होने वाले सदर अशरफ गनी और हरीफ रहनुमा अब्दुल्ला अब्दुल्ला के हुकूमती इत्तेहाद से तालिबान असीरों की अमरीकी मुआहिदे के तहत फौरी रिहाई का मुतालबा भी किया।
बेल्जियम की वज़ीर आज़म सोफी विलियम ब्रसेल्स में एक अस्पताल का दौरा करने पहुंची तो अस्पताल के तिब्बी अमले ने इनकी आमद पर नाखुशगवारी का मुजाहरा करते हुए अनोखा एहतजाज किया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
नए वायरस कोविड 19 की आलमगीर वबा 213 ममालिक को लपेट में ले चुकी है। वबा में हलाक होने वालों की तादाद बढ़कर तीन लाख सत्रह हजार एक सौ छियासी हो गई है। वायरस से अब तक अड़तालीस लाख बीस हजार तीन सौ बावन अफराद मुतासिर हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना के फैलाव का सिलसिला जारी है। कोरोना से अमरीका सबसे ज्यादा मुतासिर मुल्क है, जहां अमवात की तादाद सबसे ज्यादा है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान अमरीका में आठ सौ पैंसठ अमवात हुई, जिससे अमरीका में कोरोना हलाकतों की तादाद नब्बे हजार नौ सौ अठहत्तर हो गई, जबकि पंद्रह लाख सत्ताईस हजार से ज़ायद अफराद वायरस का शिकार हो चुके हैं। रूस में कोरोना मरीजों की तादाद में खौफनाक हद तक इजाफा हो गया। रूस में मजीद नौ हजार सात सौ से ज़ायद मरीज सामने आए, जिसके बाद रूस कोरोना मरीजों की तादाद के लिहाज से अमरीका के बाद दूसरे नंबर पर पहुंच गया। रूस में अब तक दो लाख इक्यासी हजार से ज़ायद कोरोना मरीज सामने आ चुके हैं, जबकि दो हजार छह सौ इकतीस अफराद इस मर्ज के बायस जान से जा चुके हैं, जबकि अमरीका में मरने वालों की तादाद इक्यानवे हजार के करीब जा पहुंची।
बेल्जियम की वज़ीर आज़म सूफी विलियम ब्रसेल्स में एक अस्पताल का दौरा करने पहुंची तो अस्पताल के तिब्बी अमले ने उनकी आमद पर नाखुशगवारी का मुजाहरा करते हुए अनोखा एहतजाज किया। जैसे ही वज़ीर आज़म अस्पताल पहुंची तो तमाम तिब्बी अमले ने उनके इस्तकबाल पर खुशामदीद कहने के बजाय पीठ फेर के खामोशी से एहतजाज किया। तुर्की में भी कोरोना के नए मरीजों की तादाद में कमी हुई है, जबकि इतवार को भारत में कोरोना के मजीद पाँच हज़ार से ज़ायद मरीज सामने आए, जिसके बाद भारत में कोरोना मरीजों की तादाद पचानवे हज़ार छः सौ अट्ठानवे हो गई, जबकि भारत में तीन हज़ार से ज़ायद अफराद इस मर्ज में मुब्तला होकर जान से जा चुके हैं। उधर सऊदी अरब में कोरोना मरीजों की तादाद चौवन हज़ार, कतर में बत्तीस हज़ार और मुत्तहिदा अरब अमारात में तेईस हज़ार से ज़ायद हो चुकी है, जबकि बांग्लादेश में बाईस हज़ार और इंडोनेशिया में सत्रह हज़ार से ज़ायद मरीज सामने आ चुके हैं।
ट्रंप ने ओबामा को सरासर नाअहल अमरीकी सदर करार देते हुए कहा कि वो और इनके नायब सदर जो बाइडन करप्ट हैं, दोनों को जेल भिजवाना चाहिए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा और नायब सदर जो बाइडन को जेल भेजने का मुतालबा कर दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक ट्रंप ने ओबामा को सरासर नाअहल अमरीकी सदर करार देते हुए कहा है कि वो और उनके नायब सदर जो बाइडन करप्ट हैं, दोनों को जेल भिजवाया जाना चाहिए। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि बराक हुसैन ओबामा और साबिक नायब सदर जो बाइडन हीरो माइकल फ्लिन को बेनकाब करने में मुलव्विस थे। इसके बाद अपने एक ट्वीट में ट्रंप ने कहा कि साबका करप्ट एडमिनिस्ट्रेशन की वजह से अमरीकी अवाम ने मेरा इंतखाब किया। ट्रंप का कहना था कि माइकल फ्लिन को बेनकाब करना अमरीकी तारीख में सबसे बड़ा सियासी जुर्म था। अगर मैं रिपब्लिकन की जगह डेमोक्रेट होता तो बहुत पहले इस केस में मुलव्विस हर शख्स जेल पहुंच चुका होता, वो भी पचास साल के लिए।
अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।